हेलो बच्चों, welcome back in my YouTube channel. बच्चों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो वेव। वेव क्या होती है, ठीक है, इसको समझेंगे। तो बच्चों, अगर हम अपनी जनरल लाइफ में देखें तो आपने कभी तालाब में पत्थर को फेंका होगा, ठीक है। तो जब हम तालाब में पत्थर को फेंकते हैं तो क्या होता है, वेव प्रोड्यूस होती हैं, कुछ इस तरीके से। आपने यहाँ पर स्टोन फेंका तालाब में, ठीक है, तो ये वेव प्रोड्यूस होंगी और वेव यहाँ पे आपने पत्थर फेंका है वहाँ से स्टार्ट होकर किनारों की तरफ चली जाएंगी। इस कंडीशन में अगर उस तालाब में कोई भी लकड़ी का तख्ता पड़ा है, ठीक है, तो वो उन वेव्स के साथ फ्लो नहीं होगा, बल्कि जब वेव उस तख्ते से ऊपर पास होंगी तो वो तख्ता लकड़ी का क्या करेगा, एक बार ऊपर जाएगा, एक बार नीचे जाएगा बस, लेकिन रहेगा वो उस तालाब में अपनी जगह पर और वेव उससे पास होकर किनारों की तरफ बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये होती है बच्चों वेव। इसमें क्या होता है, मीडियम के जो मैटर होते हैं वो ट्रांसफ़र नहीं होते हैं, बट एनर्जी है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की ओर ट्रांसफ़र हो जाती है। ओके, तो इस तरीके से बच्चों वेव की डेफिनेशन क्या है। A wave is a disturbance in a medium that carries energy from one point to another without the transfer of matter. Got it? बच्चों वेव्स जो होती हैं वो टू टाइप्स की होती हैं। First one is mechanical waves and second one is non mechanical waves. अगर हम बात करें मैकेनिकल वेव्स की, तो मैकेनिकल वेव्स को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की ओर ट्रांसफ़र होने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। बट अगर हम बात करें नॉन मैकेनिकल वेव्स की, तो नॉन मैकेनिकल वेव्स को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की ओर ट्रांसफ़र होने के लिए किसी भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ओके, नॉन मैकेनिकल वेव्स का जो एग्जाम्पल है वो क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ओके, जैसे सन से लाइट जो आती है अर्थ तक, वो कौन सी वेव होती है, लाइट वेव। और ये लाइट वेव क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो सन और अर्थ के बीच में क्या है, वैक्यूम, कोई भी मीडियम नहीं है, ठीक है, बट सन से लाइट अर्थ तक आ जाती है, ठीक है। तो लाइट वेव क्या है, electromagnetic wave. Okay, got it. अब हम आते हैं फिर से मैकेनिकल वेव्स की ओर। तो बच्चों मैकेनिकल वेव्स जो होती है वो टू टाइप्स की होती है। First one is transverse wave and second one is longitudinal waves. सबसे पहले हम बात करते हैं Transverse wave की। ओके, तो सबसे पहले हम इसको समझते हैं कि Transverse wave होती क्या है। तो बच्चों सपोज कीजिएगा कि कोई दीवार है, ठीक है, इस दीवार में हमने एक रस्सी को बांधा, ठीक है, और रस्सी के दूसरे एंड को हमने इस जगह पे पकड़ा, ठीक है, और इसको ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके हिलाया। तो जो वेव प्रोड्यूस होंगी ये कैसी वेव होंगी, Transverse wave. ओके, इसमें क्या होगा बच्चों, जो मीडियम का पार्टिकल होगा, मतलब जो रस्सी के पार्टिकल्स होंगे वो क्या होंगे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे वाइब्रेट करेंगे। कब, जब हम रस्सी को ऊपर नीचे हिलाएंगे। तो जो मीडियम के पार्टिकल्स, मतलब रस्सी के जो पार्टिकल्स होंगे वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे वाइब्रेट करेंगे, बट जो वेव का फ्लो होगा वो इस डायरेक्शन में होगा।
यहाँ से आपको क्या समझ में आ रहा है कि मीडियम के जो पार्टिकल्स होंगे वो up and down, up and down जो मोशन करेंगे वो वेव के फ्लो की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होंगे। ठीक है, तो बच्चों अब आपको Transverse wave की डेफिनेशन बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। तो चलिए अब Transverse wave की डेफिनेशन को समझते हैं। तो बच्चों Transverse wave क्या होती है? A wave in which the particles of the medium vibrate up and down, okay, at right angles to the direction in which the wave is moving is called a transverse wave. Transverse wave can be produced only in solids and liquids but not in gas. Okay, तो बच्चों Transverse wave सॉलिड और लिक्विड में प्रोड्यूस की जा सकती है बट गैस में ये प्रोड्यूस नहीं होती है। Got it? अब बच्चों हम Transverse wave के एग्जाम्पल्स को देखते हैं। ओके, तो बच्चों यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि the waves produce by moving one end of a long spring up and down rapidly whose other end is fixed are transverse wave. तो बच्चों इसमें क्या दिखाया गया है कि एक स्प्रिंग है जिसके एक एंड को फिक्स कर दिया गया है और उसके दूसरे एंड को up and down, up and down करके वाइब्रेट कराया जाता है। तो जो वेव प्रोड्यूस होंगी स्प्रिंग में वो किस तरीके की वेव होंगी? Transverse wave. Okay, got it. अब बच्चों मैंने यहाँ पे Transverse wave की शेप को दिखाया है। ठीक है, ये Transverse wave की शेप है। ठीक है, इसमें Transverse wave के जो अपर पार्ट होता है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं क्रस्ट, और Transverse wave का जो लोअर पार्ट होता है उसको बोलते हैं हम ट्रफ, और इसके बीच में जो ये लाइन होती है इसको बोलते हैं line of zero disturbance. Okay, got it. अब बच्चों हम आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों हम आते हैं Longitudinal वेव्स पे। ठीक है, तो बच्चों Sound wave क्या है? Longitudinal वेव्स हैं, और ये Longitudinal वेव्स होती क्या है, चलिए अब इनको समझते हैं। तो बच्चों यहाँ पर मैंने एक स्प्रिंग को लिया है जो एक लॉन्ग स्प्रिंग है। ठीक है, ये लॉन्ग स्प्रिंग की एक नॉर्मल पोजीशन है। ओके, अब बच्चों हम इस स्प्रिंग को क्या करते हैं,
बार बार पुश एंड पुल करते हैं। तो इस कंडीशन में
इस स्प्रिंग में Longitudinal वेव्स प्रोड्यूस होंगी। उस कंडीशन में इस
स्प्रिंग के जो कॉइल होंगे।
वो कहीं कहीं पर पास में होंगे और कहीं कहीं पर दूरी पर होंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा ये पास में है, यहाँ पर ये दूर है, फिर यहाँ पर पास में है। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों
जहाँ पर स्प्रिंग के कॉइल्स पास पास में होते हैं उस रीजन को हम बोलते हैं कंप्रेशन, और जहाँ पर ये कॉइल्स दूर दूर पर होते हैं उस रीजन को हम बोलते हैं रेयरफैक्शन।
इस तरीके से बच्चों Longitudinal वेव्स में कंप्रेशन, रेयरफैक्शन, कंप्रेशन, रेयरफैक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो बच्चों इस स्प्रिंग में जो वेव प्रोड्यूस हो रही है वो कौन सी वेव है? Longitudinal wave. ओके, अब चलिए बच्चों इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं। A wave in which the particle of the medium vibrate back and forth, back and forth मतलब आगे पीछे, In the same direction in which the wave is moving is called a longitudinal wave. तो बच्चों
जब हम स्प्रिंग को पुश एंड पुल करेंगे।
तो वेव का फ्लो क्या होगा इस डायरेक्शन में, ठीक है, और उसी डायरेक्शन में क्या होगा, मीडियम के पार्टिकल्स भी वाइब्रेट करेंगे। स्प्रिंग के जो पार्टिकल्स हैं वो क्या होंगे, इसी डायरेक्शन में आगे पीछे आगे पीछे इस तरीके से वाइब्रेट करेंगे। ओके, तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ a wave in which the particle of the medium vibrate back and forth in the same direction in which the wave is moving is called a longitudinal wave. बच्चों longitudinal wave can be produce in all the three medium. ठीक है, कौन कौन से मीडियम है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो बच्चों Longitudinal वेव्स को हम सॉलिड में भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, लिक्विड में भी प्रोड्यूस कर सकते हैं और गैस में भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। ओके, तो बच्चों अब यहाँ पे एग्जाम्पल दिए गए, the wave which travel along a spring when it is pushed and pulled at one end are longitudinal wave. तो यहाँ पे मैंने बताया कि अगर आप किसी भी स्प्रिंग को पुश और पुल करते हो, ठीक है, तो उसमें Longitudinal wave प्रोड्यूस हो जाती है। तो जिस तरीके से यहाँ पे ये नॉर्मल स्प्रिंग को दिखाया गया, फिर इसको पुश एंड पुल किया गया है, ठीक है, तो क्या हुआ है, इसमें Longitudinal wave प्रोड्यूस हो गई है। ओके, Longitudinal वेव्स में जहाँ पे मीडियम के पार्टिकल्स पास पास में आ जाएंगे उसको बोलेंगे कंप्रेशन, और जब मीडियम के पार्टिकल्स दूर दूर हो जाएंगे उसको बोलेंगे हम रेयरफैक्शन। Got it? तो इस वीडियो में बच्चों इतना ही। Thank you.